कांग्रेस का चौथा अधिवेशन अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी, स्थान इलाहाबाद, वर्ष अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी, अध्यक्ष जॉर्ज यूले, प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष। कांग्रेस के इस अधिवेशन को असफल बनाने के लिए यहाँ के गवर्नर ऑकलैंड काल्विन ने ह्यूम के पास प्रतिवाद पत्र भेजा, जबकि डफरिन ने कांग्रेस की कटु आलोचना की और आदेश जारी किया कि कोई सरकारी व्यक्ति किसी राजनीतिक संगठन के लिए पैसा इकट्ठा नहीं करेगा। जब इलाहाबाद में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, तब सर सैयद अहमद एवं वाराणसी के राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद ने इसका भारी विरोध किया, किंतु इन विरोधों के बावजूद कांग्रेस का यह अधिवेशन पिछले अधिवेशनों से अधिक सफल रहा। इस अधिवेशन में जॉर्ज यूले ने अपने अध्यक्षीय भाषण में कहा था कि कांग्रेस जन का नारा है कि हम सबसे पहले भारतीय हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई बाद में हैं। इसी अधिवेशन में लाला लाजपत राय कांग्रेस में शामिल हुए और हिंदी में भाषण दिया। कांग्रेस ने ब्रिटिश साम्राज्यवादियों के क्षुब्ध होने पर उन्हें खुश करने के लिए एक प्रस्ताव पारित किया, जिसमें यह प्रावधान था कि कांग्रेस सभाओं के बाहर किसी सदस्य द्वारा किए गए काम के लिए जिम्मेदार नहीं है।